हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AKS education YouTube channel पे। तो आज के अपडेट में हम बात करेंगे राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा यहाँ पे assistant professor की वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसके बारे में पूरा डिटेल इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन से आपको बताने वाला हूँ। तो लास्ट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। सीधा चलते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे, वहाँ से सारी डिटेल आपको बताते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे हम आ चुके हैं, जो कि राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर के द्वारा यहाँ पे जारी किया गया है। इस नोटिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे कॉलेज शिक्षा विभाग के द्वारा यहाँ पे assistant professor की वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि परमानेंट जॉब है। ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे आमंत्रित किए गए हैं। इस ऑनलाइन आवेदन में आप देख सकते हैं नेम ऑफ the subject आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है, नंबर ऑफ पोस्ट कितने निकाले गए किस सब्जेक्ट में, वो सारा डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है। इस तरह से कैटेगरी वाइज यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारे सब्जेक्ट को मिलाकर के अगर हम नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो टोटल 918 पोस्ट यहाँ पे निकाले गए हैं। अब बात करते हैं कि इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो गुड अकेडमिक रिकॉर्ड आपके पास होना चाहिए, 55% मार्क्स होने चाहिए मास्टर्स डिग्री में। अगर आप जिस भी पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं, जिस भी सब्जेक्ट के लिए, उसमें मास्टर्स डिग्री आपके पास होना अनिवार्य है। उसके अलावा आपका नेट यानी कि यूजीसी नेट या सीएसआईआर नेट जो भी आपके केस में एप्लीकेबल है वो यहाँ पे उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि यूजीसी लाइक जो स्लेट और सेट एग्जाम यूजीसी के द्वारा कंडक्ट करवाए जाते हैं वो भी अगर आप उत्तीर्ण हैं और यहाँ पे क्वालिफाइड हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपके पास पीएचडी की डिग्री है तो आपको नेट क्वालिफाइड या स्लेट या सेट क्वालिफाइड होना अनिवार्य नहीं है। अगर आपने पीएचडी किया हुआ है तो यहाँ पे देख सकते हैं उसके रिलेटेड यहाँ पे दिया गया है कि अभ्यर्थी को केवल नियमित पद्धति से पीएचडी डिग्री प्रदान की गई हो, कम से कम दो बाहरी परीक्षकों द्वारा शोध प्रबंध का मूल्यांकन किया गया हो। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं डिटेल आपकी दी गई है। अब बात करते हैं इसमें अप्लाई करने के लिए आपका वर्किंग नॉलेज होना चाहिए Hindi written in Devanagari script में और आपका राजस्थानी कल्चर में नॉलेज होना चाहिए। अब दिया गया है कि आपका गुड एकेडमिक रिकॉर्ड का मतलब क्या है। तो एकेडमिक रिकॉर्ड अगर आपका गुड है इसका मतलब है कि जो पिछले तीन आपके जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन उसका एवरेज आपका 55% मार्क्स होने चाहिए। तो यहाँ पे उसके बारे में चेक कर सकते हैं, डिटेल दी गई है। अब विशेष नोट यहाँ पे दिया गया है कि अगर आप एस सी एस टी हैं, ओ बी सी हैं तो आपको पाँच प्रतिशत का छूट यहाँ पे अंकों में मिल जाता है। अगला यहाँ पे दिया कि राजस्थान लोक सेवा आयोग की राज्य स्तरीय पात्रता परीक्षा स्लेट या सेट उत्तीर्णता मान्य है। उसके बाद एक जून 2002 से पहले अगर आपने किसी और प्रदेश यानी किसी और राज्य से स्लेट या सेट उत्तीर्ण किया है तो भी आप यहाँ पे पात्र हो जाएंगे। या एक जून 2002 या उसके बाद अगर आपने किसी और राज्य से स्लेट या सेट उत्तीर्ण किया हुआ है तो आप यहाँ पे मान्य नहीं होंगे। अब यहाँ पे दिया गया है कि अंतिम वर्ष में यानी कि अगर आप अपीयरिंग कैंडिडेट हैं तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब आपका इंटरव्यू होगा उस टाइम तब आपका जो है क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो जाना चाहिए। यहाँ पे सैलरी अपना देख सकते हैं कि आपकी सैलरी क्या रहने वाली है। और आयु सीमा की बात करें तो एक जुलाई 2020 के अकॉर्डिंग काउंट किया जाएगा। न्यूनतम आपका 21 साल होना चाहिए, मैक्सिमम 40 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और अगर आप एस सी एस टी हैं तो पाँच साल का छूट मिलेगा, वुमेन्स कैंडिडेट है तो पाँच साल का छूट यहाँ पे मिल जाएगा। इसी तरह से आप यहाँ पे सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, डिटेल दिया गया है नोटिफिकेशन में। इस नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से डाउनलोड करके आप पूरा डिटेल पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले।
अब बात करते हैं यहाँ पे दिया गया कि पद क्रम संख्या एक से तीस तक की अगर हम बात करें तो 2014-15 या उससे पूर्व में विज्ञापित किए गए थे, उसके बाद इन पदों का कोई विज्ञापन जारी नहीं किया गया, तो उस केस में तेरह नौ दो हज़ार आठ के अनुसार जो भी अभ्यर्थी दिनांक एक सात दो हज़ार बीस को अधिकतम आयु आपकी हो जा रही है उनको तीन साल का छूट यहाँ पे दिया जाएगा। लेकिन अगर हम बात करें थर्टी वन क्रम संख्या की तो इसके लिए आपको कोई भी छूट यहाँ पे नहीं मिलेगा। आगे यहाँ पे दिया गया अन्य विवरण कि आपका जो सिलेक्शन होगा वो यहाँ पे लिखित प्रतियोगिता परीक्षा होगी, रिटन एग्जाम और इंटरव्यू के आधार पर लिया जाएगा और परीक्षा स्थान व तिथि आपका जो है बाद में सूचित कर दिया जाएगा। ये एग्जाम आपका ऑनलाइन भी कंडक्ट हो सकता है या ऑफलाइन कंडक्ट करवाया जाएगा और सभी जो प्रश्न होंगे वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, जिसका कि सिलेबस जो है आपको वेबसाइट पे बाद में जारी कर दिया जाएगा। एप्लीकेशन कब से स्टार्ट हो रहे हैं तो 9 नवंबर 2020 से लेकर के आप इसमें 8 दिसंबर 2020 के रात्रि 12 बजे तक इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको S S O Rajasthan dot G O V dot in के पोर्टल पे जाना होगा, यहाँ पे लॉगिन करके अप्लाई आपको करना होगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको Apply Now पे मिल जाएगा। बात करते हैं परीक्षा शुल्क की, तो सामान्य वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर यानी ई डब्ल्यू एस एवं राजस्थान के क्रीमी लेयर से आते हैं ओबीसी कैंडिडेट तो आपको यहाँ पे तीन सौ पचास रुपये देने होंगे और राजस्थान के non creamy layer OBC candidate को दो सौ पचास रुपये देने होंगे। बाकी जितने भी कैंडिडेट है समस्त निःशक्तजन राजस्थान की एस सी एस टी हैं तथा जिनकी भी आय ढाई लाख से कम है उनको यहाँ पे एक सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है। तो इसके बारे में आप यहाँ पे बाकी चेक कर सकते हैं, सारी डिटेल आपको दी गई है। बात करते हैं आपका यहाँ पे सिलेक्शन का, तो आप देख सकते हैं रिटन एग्जामिनेशन इंटरव्यू के द्वारा सिलेक्शन होगा। रिटन एग्जामिनेशन यहाँ पे पेपर वन में subject concern with the post, आपके जो भी पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग सब्जेक्ट आपसे पूछे जाएंगे। सेवेंटी फाइव मार्क्स के तीन घंटे का एग्जाम होगा। दूसरा paper subject concern with the post रहेगा जिसमें सेवेंटी फाइव मार्क्स तीन घंटे का एग्जाम है। और तीसरा पेपर आपका जनरल स्टडीज जो राजस्थान का रहेगा पचास मार्क्स का और दो घंटे का एग्जाम होगा और टोटल टू हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे पेपर होने वाला है। इसके बाद जो है इंटरव्यू आपका 25 मार्क्स का यहाँ पे कंडक्ट करवाए जाएंगे। सिलेबस आपको बाद में इसके वेबसाइट पे जारी कर दिया जाएगा। यहाँ पे दिया गया कि एप्लीकेशन फॉर्म आपको किस तरह से भरना है वो सारी डिटेल इसमें दी गई, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे आपको ये सारा लिस्ट यहाँ पे दिया गया है, तो आप इसको डाउनलोड करके जरूर पढ़िएगा अप्लाई करने से पहले। इसमें सारी डिटेल में आपको दिया गया है नोटिफिकेशन में। तो दोस्तों इसके Apply Now का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस पर आ जाएंगे। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके उसके बाद रजिस्ट्रेशन के बाद आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे। सिंपली लॉगिन पे क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। इस इंटरफेस पे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं आप डिजिटल आइडेंटिटी यानी एस एस ओ I D या फिर यूजर नेम और पासवर्ड डाल के यहाँ कैप्चा डाल के लॉगिन करके यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के अपडेट में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, नए चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching this video.